हलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब आप सब का स्वागत है मेरी यूटीब चैनल में आची वीडियो में मैं आपके लिए लेके आई हूँ पाच ऐसे आसान तरीके जो बहुत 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 आम हैं और जिनें अपना कर आप अपनी खुबसूरती को बढ़ा सकते हैं आगे बढ़े बढ़े सब्सक्राइब करना ना भूले मेरी चैनल को और बैल के आईकन को दबाना ना भूले सारे लेटीस वीडियो सबसे पहले देखने के लिए और नहीं दिखना चाहता पर बही बात होती है कि खुबसूरत दिखने के लिए सबके पास उतना रुपे नहीं होते हैं कि वो अपना मेकप कराए या फिर वो महेंगे कॉस्मेटिक्स ना सके तो उन लोगों के लिए और ऐसे लोगों के लिए भी जोकि regular कॉस्मेटिक का इस्तमाल करते हैं थोड़े वक्त के लिए कॉस्मेटिक को कुछ से दूर करें और अपनाए कुछ आसे तरीके जिनके इस्तेमाह से आप अपनी खूप सूरती को बढ़ा सकते हैं दोस्तो हो सकता है ये तरीके आपको बहुत ही आम लगे पर ये तरीके मैं आपके लेस्टे लेकर आई हूँ ताकि आप इन चीजों को अपने रूटीन में लाएं और आप अपनी खूपसूर्टी को बिना पैसे खर्च करें बढ़ा सकें और सबसे आम तरीका है आपके सोने का तरीका दोस्तो सोते सब हैं और सब ये कहते हैं कि 7-8 घंटे सोना चाहिए पर आप सोते कैसे हैं उस पर निर्भर करता है कि आपकी खुब सूर्टी बढ़ रही है या घट रही है दोस्तो सोते वक्द्धियान रखें कि आप हमेश Capitol तक् बहुत जादा अच्छा रहता है आप सिल्क पिलो कवर लें और इस पर आप सूए ऐसा करने से आपके चहरे पर फाइन लाइन नहीं आएंगे और ये आपके चहरे की सुर्थी को कायम रखेगा इसाथ दूसरी चीज होती है गुड़ स्लीप यानि ठंक से सोना कुछ लोग सू नहीं पाते हैं या तो उन्हें काम की परिशानी होती है या फिर वो काम करते करते बहुत लीट हो जाते हैं और सुबह उन्हें वापिस से आफिस में भागना पड़ता है तो दोस्तों काम के लिए अलग वक्त रखें और सूनी के लिए अलग वक्त रखें हमारा फोन डिस् सोनी की जरुत होती है और एक गहरी नींद बहुत जादा जरूरी है जिस वज़े से आपका कॉंप्लैक्शन सुधर सके आपके चहरे पे डाक सरकल कम हो इसी के साथ आपके साथ अगर एक की प्रोसेस हो रही है तो वह भी रुख जाए क्योंकि जो लोग धंक से नहीं सो पाते हैं चेहरे पे ठकार लगती है और एक वक्त के बाद वह अपनी उम्रों से जादा बड़े लगने लग जाते हैं तो एक धंकी नीद लेना बहुत जादा जरूरी है जरूरी चीओस होती है आपकी डाइट कैसी है आज कल सब लोगों की डाइट बिगडी हुई है क्योंकि व जो घर से बाहर रहते हैं इसलिए वह एक हैल्दी डाइट फॉलो नहीं कर पाते हैं पर हो सके तो आप अपनी डाइट में फूट्स और वेजीटेबल को शामिल कर लें जो की कच्चे हों आपका फूर्ट वेजीटेबल से लेड लें इससे आपकी खुबसूरती बढ़ेग हो आप औरेंजिस ले सकते हैं जिससे की आपके शरीको विटामिन प्रचूर मात्रा में मिलता रहें अपनी डाइट को प्रोटीन रिच रखिए कुछ ऐसी चीज़े खाईए जो दूद की बनी हुई हो या फिर जिनमें प्रोटीन बहुत जादा हो ऐसा करने से आपकी खू से उन्हें कहीं भी चक्कर आ जाते हैं गिर जाते हैं तो पानी पीने बहुत जादा ज़रूरी है अगर आप सिंपल पानी नहीं पी पाते हैं तो आप डिटॉक्स वाटर करें आप अपनी बॉटल में पानी पूलकर उसमें थोड़े से फ्रूट्स डाल दीजिए ताकि अब तक अच्छी रहेगी और यह फाइन लाइन्स और रिंकल का शिकार नहीं होंगी आजकल के यंग्स्टर्स बहुत साधा कॉस्मेटिक प्रड़क्स साथ एक्स्पेरिमेंट करते हैं जिस वज़े से उनकी स्किन पे साइड इफेक्ट होने लग चाते हैं तो आप सब एक स्किन केर रूटीन को फॉलो करें और कोशिश करें कि वो नैच्रल होन या होम रेमेडी से युक्त हो क्योंकि ऐसा करने से आपके स्किन पे कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा और किसी भी स्किन केर रूटीन को कम से कम दो महिने तक फॉलो करें ताकि आपको पता चल सक कि वो आपकी skin को suit हो रहा है या नहीं हो रहा है तो आज ये इन 5 तरीकों को अपना है और अपनी खूबसूरती को बढ़ाएं ध्यान रखें इन 5 बातों को और अपने experience हमारे सार शेयर करना बिलकुल ना भूलें हमारे चैनल को subscribe करें और हमारे वीडियो को like और share बिलकुल करे हमें follow करें instagram और facebook पे और ऐसे हमें अपना प्यार देते रहें thanks for watching see you soon